Good morning friends. मंजिल मिले या ना मिले ये अलग बात है, आप कोशिश ना करो ये गलत बात है। सुबह के 6:30 बजे आप ये क्लास देख रहे हैं जिसका नाम है Fraction. D.El.Ed का प्रथम सेमेस्टर की क्लास होती है, सप्ताह में 3 दिन होती है। वो तीनों दिन कौन कौन से हैं? सोमवार, मंगलवार और बुधवार, यानी कि मंडे, ट्यूसडे एंड वेडनेसडे। आज आपका इस क्लास का था लास्ट दिन है, इसके बाद फिर मंडे से ये क्लास होगी। आप लोग रिवीजन करते रहें, कोर्स की बिल्कुल टेंशन न लें, 10 दिन में सारा कोर्स पूरा हो जाएगा और बहुत आसान तरीके से आपको समझ में आएगा। अगर आपने इसके पहले की 6 क्लास देख लिया है तो आप समझ गए होंगे गणित कितना आसान है। आज हम देखेंगे Fraction. साथियों, Fraction क्या होता है, भिन्न क्या होता है, इसके बारे में हम पिछली क्लास में और जीरो लेवल की क्लास में बहुत अच्छे से बता चुके हैं, तो इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताना है। आज सिर्फ टॉपिक चलेगा जोड़, घटाना, गुणा और भाग। Fraction का जोड़, घटाना, गुणा और भाग। देखिए, भिन्नों का जोड़ जब भिन्नों के अंश बराबर हों, क्या बराबर हों? अंश नहीं, पहले हर बराबर हों। भिन्नों का जोड़ कैसे करते हैं? जब भिन्नों के हर बराबर हों। देखना, 3/7 धन 5/7। देखो, हर नीचे वाले नंबर को हर बोलते हैं, ऊपर वाले कौन से बोलते हैं? इंग्लिश में इसे डेनोमिनेटर, इसे न्यूमरेटर बोलते हैं, यही होता है, है ना। तो देखना, जब हर हर बराबर हो तो नीचे एक बड़ी सी लाइन खींच के इसको ऐसे लिख लेते हैं, दो जगह को एक जगह, बाकी ऊपर प्लस लगा था तो ये ऐसे हो जाता है, ऊपर ऊपर का जुड़ जाता है, ये आंसर आ गया। बात समझ में आई ना? 19 प्लस 11 और ये अगर ऐसे है, इसको आप ऐसे लिख लो, ठीक। तो ये क्या हो जाएगा, नीचे 11 ऐसे रहेगा और ये 19 प्लस 1 4 14, इसको जोड़ लो, 9 4 13 का 3 1 आया कैरी और 1 1 2 1 3 और ये 11। ये पहली कंडीशन हो गई जब किसी भी भिन्न के हर बराबर दिए गए हों। आगे देखना, अगर भिन्नों के हर बराबर ना हो तो उनको कैसे करते हैं। इस क्लास को पूरा देखना और अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो अभी तुरंत कर देना, बिल्कुल देर ना करना, जिससे आपको बहुत ही मज़े से समझ में आए। साथियों, इस क्लास को रिकॉर्ड करते समय बहुत देर हो चुकी है। आज आप देख रहे होंगे हमारे चेहरे से नज़र आ रहा होगा, रात्रि के 2:12 और कुछ सेकंड हो चुके हैं और क्लास आपको 6:30 बजे सुबह मिलनी चाहिए। इस वजह से हमारी कोशिश है कि सुबह होने से पहले ये क्लास आपके लिए रेडी हो जाए, चाहे जिस भी हालत में रेडी हो जाए। तो इसलिए अगर कहीं कुछ भी आपको कन्फ्यूजन लगेगा तो बता देना। दूसरा, जब हर असमान हो, जब हर असमान हो तो कैसे जोड़ते हैं, पहले छोटी छोटी भिन्नें देखेंगे फिर बड़ा भी करेंगे, ठीक है। तो जब हर असमान हो इस तरह का Fraction करने का दो तरीका है। फर्स्ट मेथड देखना, क्रॉस मल्टीपल, ये 2 का 5 में गुणा कर दो तो 2 पंचे 10, और 7 का 1 में गुणा कर दो तो प्लस लगा के 7, और फिर 7 का 2 में 14। इस तरह से ये 17/14 आ गया। ये कौन सा मेथड था? क्रॉस मल्टीपल वाला मेथड था। अगर कहीं कुछ भी गड़बड़ लगेगा तो कमेंट करना, ठीक ना। मानवीय त्रुटि के लिए माफ़ी चाहते हैं, हमारी कोशिश होगी 100% एक्यूरेट जानकारी आपको मिले। अगला देखना 3/5 धन 1/3, इसमें क्या करोगे, 3 का 3 में गुणा कर दो 9 हो गया, और धन 5 का 1 में कर दो 5 हो गया, और ये 5 तिहाई कितना हो गया 15। 3 का 3 में हुआ 9 आया, 5 का 1 में हुआ 5 आया, 5 का 3 में हुआ तो 15। इस तरह से जोड़ोगे 9 5 14/15 आ गया। कितना आ गया? 14/15। नोट कर लो इसको, ये बात क्लियर हो गई ना, ठीक है, ओके। आगे देखते जाना। ये तो हो गया पहला मेथड। दूसरा मेथड से कैसे करोगे, इसी सवाल को करने का दूसरा मेथड भी है, और वो दूसरा मेथड आसान है एकदम, बहुत ही एकदम आसान सा है। वो ये है, इनका एलसीएम लेना, हर का एलसीएम 5 और 7 और 2 का एलसीएम निकाल लेना कहीं भी तो 14 आएगा। एलसीएम आप खुद से करोगे, जो एलसीएम आया है उसमें पहली भिन्न के हर से भाग करोगे तो 7 से भाग करोगे 2 आएगा, और जो ये 2 आया है ना इसको क्या करोगे, इस 2 का गुणा करोगे इस 5 में तो ये 2 पंचे 10 हो जाएगा, ठीक। और फिर प्लस, अब देखो जो 14 है उसमें क्या करोगे, 2 से फिर से भाग करोगे 14 में, तो ये 2 से 1 जा क्या हो जाएगा 14, ऊपर क्या आया 7 आया ना, जो 7 आया है ना उसका क्या करोगे, 7 का 1 में गुणा कर दोगे ये हो जाएगा 7। बात समझ में आई ना। लेकिन एक बात यहाँ पर ध्यान देना, ये जो आया है 7 ना प्लस लगा के, ये 7 1 में ही रहेगा, ये तरीका सही होता है। बस हो गया ना। अब इसको जोड़ लो, ये हो गया 17/14। ये था एलसीएम मेथड। कमेंट करके बताना दोनों में से कौन सा मेथड सही लगा, फर्स्ट या सेकंड, ए या बी लिख देना, ठीक। तो इस तरह से एलसीएम मेथड से बड़ी भिन्नों को हल करना में आसानी होती है, अच्छा लगता है, लेकिन छोटी भिन्नों में नहीं मज़ा आता है। देखो ये अब बड़ी भिन्नों में अभी दिखाएंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। 4 और 3 का एलसीएम करोगे तो ये 12 आएगा, यहाँ पर एलसीएम भी छोटा छोटा आता है। जब 12 में 3 का भाग करोगे तो 4 आएगा, और 4 का 5 में गुणा करोगे 4 पंचे 20 हो जाएगा, प्लस 4 से भाग करोगे 12 में 3 आएगा, 3 का 1 में गुणा करोगे 3 हो जाएगा। इस तरह से ये 23/12 आया। बात पक्की ना? तो ये आपने देख लिया भिन्नों का जोड़ जब हर बराबर हो और जब हर बराबर नहीं हो। और एक इतना ही नहीं, आपने ये भी सीख लिया कि कैसे हल करते हैं, सारा तरीका यहाँ पर आप एकदम समझ चुके होंगे छोटी छोटी भिन्नों का। फिर अब हम बड़ी भिन्नों का भी करेंगे, लेकिन उसको बाद में, पहले हमें आपको बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाना है, उसके बाद फिर तो आप सब कर ले जाओगे ना, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। अगर आप बेसिक सीख जाओगे तो आप सब कर ले जाओगे, इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। चलो ठीक है, okay, go fast, next step. देखिए अब घटाना पे चलेंगे। जब भिन्नों के हर बराबर हों तो कैसे घटाते हैं, एक बड़ी सी लाइन खींचते हैं, उसके नीचे लिख देते हैं उन हरों को, 7 लिख दिया। ऊपर वाला जो भी नंबर है जैसे वैसे लिख देते हैं चिन्ह लगा के पूरा पूरा, और फिर घटा लेंगे, 3 में से 2 गया 1/7, ये आंसर हो गया। इसमें क्या करोगे, एक लाइन खींचकर 3 और 8 माइनस 3 है ना, तो ये 8 माइनस 3 इक्वल क्या हो जाएगा, 8 में से 3 घटाओगे 5, 5/3, ये आंसर हो गया। अगला देखो, एक बड़ी सी लाइन खींच के 7 लिख दो, क्लियर। ऊपर 9 माइनस 2 था तो ये 9 माइनस 2 ही रहेगा, इक्वल 7/7। ये सबसे आसान तरीका होता है जब भिन्नों के हर बराबर दिए गए हों, नीचे के नंबर बराबर हों तो बहुत आसान होता है। हाँ, लेकिन थोड़ा सा मुश्किल होता है जब हर बराबर ना हो। चलिए उसको भी देखते हैं। उसके पहले अगर अभी तक आपने PVR study को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को अवश्य ऑन करिएगा। आपने क्लास को ज्वाइन किया या नहीं किया है, लेकिन सब्सक्राइब करके बेल आइकन ये हर कोई करेगा, ठीक ना। बेल आइकन ऑन करना मत भूलना। सब्सक्राइब तो हर कोई करता है, लेकिन जो बेल आइकन को नहीं ऑन करते हैं उनको क्लास का कोई नोटिफिकेशन नहीं मिलता है। अगर आपको बेल आइकन नहीं पता है तो आप कमेंट करना या फिर WhatsApp नंबर पे संपर्क करना, आपको सिखा दिया जाएगा। बगल में एक छोटा सा सब्सक्राइब के बगल में ब्लैक कलर का निशान लगता है घंटी की तरह, उस पर क्लिक करना होता है। चलो ठीक है। अब जब इनके हर अलग अलग दिए गए हों, जैसे 3 है, अब इनका घटाना कैसे करते हैं? इसमें साथियों वही बात है जो आप लोग अभी तक सीखते आए हो और बाकी कोई नई कुछ नहीं है। ये इनके हरों का चाहे तो एलसीएम ले लो, चाहे क्रॉस मल्टीपल कर लो। तो हम क्रॉस मल्टीपल कर लेते हैं, एक में एक में एलसीएम ले लेंगे। तो क्रॉस मल्टीपल करोगे 13 का 7 में 13 सत्ते 91 माइनस 3 का 5 में करोगे 15 और फिर 3 का 7 में करोगे 21। इस तरह से इसमें से जब घटाओगे तो कितना आएगा, 91 से 15 घटाए लो कहीं बगल में चुपके से लिख करके। ये देखो 11 में से 5 गया 6, में से एक उधार गया आ बचा 8, 8 में से 1 गया कितना 7, 76/21 आएगा। कितना आएगा, 76/21। बात समझ में आ रही ना? कोई टेंशन होगा तो तुरंत बता देना बिना किसी टेंशन के। 11 में से 6 गया 5, उधार गया तो 1 बचा, यानी कि 1 कम हो गया, 8 में से 1 गया 7। क्लियर ना? कोई कंफ्यूजन होगा तो तुरंत बता देना, चूँकि टाइम बहुत ज़्यादा हो चुका है रात में, तो थोड़ा थोड़ा हो सकता है कि कहीं हल्का फुल्का मिस्टेक हो जाए। वैसे कोशिश रहती है, कुछ नहीं होता। देखो इसमें एलसीएम लेगो, 9 और 3 का एलसीएम लोगे तो 9 आएगा। एलसीएम निकाल के देख लेना, 9 आएगा। अब उस एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करोगे, 3 से भाग करोगे तो 3 आएगा, और ये जो 3 आएगा इस 3 का गुणा कर दोगे 14 में तो 14 3 42 माइनस जो एलसीएम 9 आया है उस 9 से जब 9 में भाग करोगे 1 आएगा, 1 का 5 में गुणा करोगे 5 आएगा, इसमें से घटाओगे तो 37/42 आएगा। ना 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 बाबा ना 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 ना, 37 बटा ये 9 है नीचे ना, ठीक। तो ये उन भिन्नों का घटाना था जिनके हर बराबर नहीं थे, वो भी आपने देख लिया। नहीं समझ में आएगा तुरंत बता देना, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो फट से, उसके बाद हम आगे चलते हैं बिना देर करे हुए। और सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना, हमें फेसबुक पर अवश्य फॉलो करना PVR study लिखकर। इसमें देखो देखने वाली बात ये है कि जो भिन्न अभी हमने लेकर के घटाना किया था उसी को लेकर के हम गुणा भी करेंगे, बीच में गुणा का चिन्ह लगा देंगे। सबसे आसान गुणा होता है, ऊपर ऊपर का गुणा हो जाता है, नीचे नीचे का हो जाता है, बाकी कोई टेंशन नहीं होता है। तो 13 का गुणा 5 में करोगे 13 पचे 65, और 3 का 7 में करोगे 3 सते 21। ये हो गया उत्तर। कितना आसान है ना। एक छोटा सा सवाल दूसरा देख लेना, इसको नोट कर लो जल्दी से फट से, तुरंत हमारे मुंह से निकले ना, आप फट से नोट करो, है ना। एक और देखना अगला, देखिए गुणा बहुत ही आसान होता है और भाग जो है उससे भी ज़्यादा आसान होता है, केवल गुणा पर ही आधारित होता है। जैसे हमने लिखा 19 बटा यहाँ पर 9 और गुणा 18/38, देखो ये आसान होता है, लेकिन अगर ये कटता पिटता तो पहले काट लेते हैं। 9 से कट जाएगा, 9 1 कम 9, 9 दूना 18, 19 1 कम 19, 19 दूना 38। इधर देखो 1/1 इंटू ये बचा 2/2, ये भी देखो कट रहा है ना, 1/1 आ रहा है ना यहाँ पर कट के, यानी फाइनल में 1/1 इंटू 1/1 आ रहा है। मल्टीपल करोगे 1/1 और लास्ट में 1 आ जाएगा ना। समझ में आएगा तुरंत बताना, कितना आसान था ना ये, बहुत मज़ेदार था। जल्दी जल्दी छाप लो फटाफट, हो गया ना इतना। आगे चलें, देखना अगर हम यहाँ पर दूसरा सवाल लिख दें तो उसको कैसे करेंगे उसको भी देख लेना, इधर साइड में देख लेना ध्यान से, बस बिल्कुल बिना किसी टेंशन के देखते रहना। देखो हम देख रहे हैं मल्टीपल ना, मल्टीपल कई तरह का इसमें आता है। ये गुणा करना है इनका, अगर सीधा सीधा करोगे काफ़ी बड़ा है ना, लेकिन क्या करेंगे कट रहा है तो काट लेंगे, ये काटना आपको आना चाहिए। ये कटेगा 13 से क्या नहीं कटेगा, मत काटना। इसको आप एक काम कर सकते थे यार, ये कट जाता और वो उससे कट जाता, लेकिन बात तो वही होती, कोई और फ़र्क ना पड़ता। चाहे काट के देख लो, इसको 13 से काटते तो ये 7 हो जाता, ये 3 हो जाता, 7 3 21 आ जाता, वैसे भी 21 आता है ना। तो कुल मिलाकर के फाइनल में ये 21/1 आया और ये 13/13 हुआ है ना, उत्तर उतना ही आएगा। ये भी कट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, 1 आएगा, फाइनल में आपको 21 मिलेगा। ठीक, दूसरा तरीका देख लो जो अभी आप लोगों के लिए हम बता रहे हैं। दूसरा तरीका ये था, ये 13 से काट दो, एक मिनट, 13 से काट दो, 13 सत्ते 91, 7 से काट दो, 7 3 21, 3 और 7 का गुणा करोगे तब भी तो 21 आता ना कि कुछ और आता। तो साथियों ये था गुणा। अब देख लो भाग भी इसमें छोटा छोटा, देखिए हम सिलेबस से ही चल रहे हैं। उसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे पता है, इसके बाद हम पढ़ेंगे भिन्न के एलसीएम और दशमलव भिन्न पढ़ेंगे। तो सीरियल वाइज क्लास देखना एक तरफ से, कोई क्लास मिस ना होने पाए। अब आप देखोगे भिन्न का भाग, क्या देखेंगे, भिन्न का भाग। हाँ, जैसे लिखा है 9/5 और डिवाइड बाई क्या है 27/125। देखो भाग हल करने का सबसे आसान तरीका है, पहला वाला भिन्न को ऐसे लिख लो बिना कुछ करे, बिना किसी टेंशन के, फिर भाग का चिन्ह हटा के गुणा का चिन्ह लग जाएगा, ये भिन्न पलट जाएगी और 125 ऊपर हो जाएगा, 27 नीचे हो जाएगा। अब ये गुणा बन गया।
जो कट रहा है काट लो, 9 त्रिक 27, ये 5 से कटेगा, 5 दूना 10, 5 25, फाइनल में आएगा 1/1 इंटू 25/3, है ना। और इस तरह से ये क्या बन जाएगा, 25/3। बात समझ में आई ना? नोट कर लो जल्दी से बिना किसी टेंशन के, हिचक नहीं हो, मतलब कि क्या बोलते हैं उसे, हिचक नहीं होनी चाहिए आपको, कोई हेजिटेशन नहीं होना चाहिए, एकदम आसान तरीके से हल कर लो। मैंने एक बार बताऊं कि क्या क्या किया। पहले ये डिवाइड का चिन्ह लगा था भाग का, हमने गुणा का चिन्ह लगाया, इसको पलट दिया, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर कर दिया। 5 से काट दिया तो 25 आ गया, 9 से काट दिया तो 3 आ गया, ऊपर 25 नीचे 3, ये 1 1 आया था, बस गुणा कर लिया और क्या किया। क्लियर, स्पष्ट है ना बातें? ओके ठीक है, नोट कर लिए। हाँ तो एक बात और बताना था, वो क्या है कि PVR study का एक पार्टनर चैनल है हिमांशु सर के द्वारा जो कि चल रहा है, ऊपर लिखा गया, जिसका नाम है इजी डेरिवेशन। इसको सब्सक्राइब करके सर को मोटिवेट अवश्य करना, और रिक्वेस्ट है हमारी, हम्बल रिक्वेस्ट है, सब्सक्राइब जरूर करना, हर कोई करेगा, ठीक है। बाकी PVR study को फेसबुक पर तो आप लोग फॉलो करेंगे तो अच्छी बात है, नहीं करेंगे तो फिर आपका घाटा है, मेरा कुछ नहीं जाता, ठीक। चलो अगला, ये अगला सवाल है। देखो इसको हम कुछ भी बना के लिख सकते हैं। हाँ कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो आसानी से हल हो जाते हैं, इसको भी आप आसानी से हल कर सकते हो। ये 24/48, देखो ये पलट जाएगा, 12 बटा क्या हो जाएगा 72। हमने चिन्ह लगा दिया, गुणा का भाग हटा दिया, जो कट रहा है काट दो, 12 एकम 12, 12 चौक 48, 24 एकम 24, 24 तिया 72, है ना। क्या आया 1/4 और ये 1/3, गुणा कर लो 1/12 आएगा। बात समझ में आई ना? ये क्लास बहुत देर में रात में रिकॉर्ड हो रही है, इसलिए अगर कहीं भी मिस्टेक होने की कोई संभावना होगी तो आप कमेंट करना, आपके सुझाव सादर आमंत्रित हैं, ठीक ना। एकदम बात क्लियर है। तो साथियों ये भिन्न का भाग, गुणा, जोड़, घटाना आपने सब कुछ देख लिया, इसमें सीख भी लिया है। अगर कोई भी हल्का सा भी आपको डाउट होगा तो बता देना। हाँ हम बड़ी भिन्न हल करें, लेकिन उसके पहले आपको इसमें एक और बात बता दें, इन भिन्नों में जब 3 पद के भिन्न आ जाते हैं तो आप कैसे करते हो? जैसे 1/4 में 1/2 जोड़ना है, इसमें 1/5 भी जोड़ना है, तो हमारे पास केवल एलसीएम लेने का ही मेथड बचता है। 4 2 और 5 का एलसीएम निकालोगे तो कितना आएगा बता दो जल्दी से। 4 2 का 4 आएगा, 5 20, हमें लगता है कि 20 आएगा, है ना। कितना आएगा? 2 4 5 का 20 आएगा, क्योंकि 2 1 कम 2, 2 दूना 4 5, 20 आएगा ना। एलसीएम ले लो, क्या आया 20।
अब क्या करोगे, 4 से भाग कर दो 20 में कितना आएगा, 5 ना, और 5 का 1 में गुणा कर दो, हो गया ये ख़त्म। प्लस 2 से भाग करो 20 में 10 आएगा, 10 का ऊपर का मल्टीपल करोगे 10 हो जाएगा। 5 से डिवाइड करो 20 को 4 आएगा, फिर ऊपर मल्टीपल कर दो 4 हो गया। क्लियर, जोड़ लो फटाफट, 5 4 9 10 9 19, 19/20, ये हो गया उत्तर। ये 3 पद वाली भिन्न हो गई। क्लास को देखना छोड़ के मत जाना, समझ में आने की पूरी गारंटी होगी। पढ़ाते नहीं सिखाते हैं, जीरो से हीरो बनाते हैं। ये टाइटल आप लोगों ने पहले देख लिया होगा, है ना, बहुत पहले आपने इसको देख लिया होगा। तो चलिए नेक्स्ट सवाल तुरंत नोट करिए, दिमाग को एक्टिव रखिए क्योंकि आप क्लास में बैठे हैं। आप लोगों को कैसे कैसे हम क्लासें उपलब्ध करवाते हैं इसका आपको ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं होगा। कितना भी देर हो जाए लेकिन हमारी कोशिश होती है कि आपको क्लास अवश्य मिले। आप लोगों का लाखों विश्वास जो बना है उसी तरह का बना रहे, टूटने ना पाए। तो छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ, गुनगुनाते रहिए। इसको कैसे हल करेंगे ज़रा ध्यान से देखना, देखना बहुत ही आसान है ये। इसको हल करने के लिए भी आपको 3, 2 और 7 का एलसीएम निकालना होगा। 3, 2 और 7 का आप एलसीएम निकालोगे तो 3 दूना 6, 6 सत्ते 42 हो जाएगा। निकाल के देख लेना, 42 आएगा ना। 3 सत्ते 21 दूना 42। हाँ, जब 3 से भाग करोगे 42 में आप आएगा 14 आएगा, 14 3 42 होता है। 14 का 5 में गुणा करोगे 14 पंचे 70 हो जाएगा। प्लस 2 से भाग करोगे 42 में 21 आएगा, 21 का 1 में गुणा करोगे 21 हो जाएगा। धन जब 7 से भाग करोगे 42 में 6 आएगा, 6 का 1 में गुणा करोगे 6 हो जाएगा। इस तरह से अब आप इसको जोड़ लोगे तो ये हो जाएगा, सब फाइनल में जोड़ोगे तो 70 20, अरे ऐसे जोड़ लो जी, 27 हो गया, 27 में 70 जोड़ लो, 70 20 90 7 97, और ये 97 बटा कितना हो गया, 42 हो गया। ये कटेगा नहीं किसी से, इतना क्या हो गया, आंसर हो गया। ये था 3 पदों वाली भिन्नों का जोड़ था। इसी तरह का आप घटाना भी कर लोगे सेम टू सेम, और गुणा भी ऐसे ही होगा और भाग भी ऐसे ही होगा, आप सब कुछ कर ले जाओगे। उम्मीद करते हैं अगर कोई कन्फ्यूजन है, कोई डाउट है, कोई भी आपको लग रहा है कुछ गड़बड़ है तो आप उसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा चलते चलते आपको बता दें कि आप होमवर्क नोट कर लीजिए घर के लिए, उसको करके लेके आना। जो लोग होमवर्क करेंगे बहुत अच्छे स्टूडेंट्स हैं हमारे। जैसे उस दिन देखिए हम दिल्ली गए हुए थे, आगरा गए हुए थे, और एक दिन लखनऊ भी चलना है, नहीं गए उस दिन गए हुए थे लेकिन कोई वीडियो नहीं बनाया। तो हमारी ज़िंदगी से संबंधित और पर्यटन से रिलेटेड अच्छी अच्छी जगह के वीडियोज़ को देखते रहने के लिए PVR study blog को सब्सक्राइब करें। PVR study BLOGS blogs को अवश्य कर लीजिएगा। आपको आगरा के किले से लेकर दिल्ली का किला और कुतुब मीनार सब कुछ वहाँ पर देखने को मिलेगा, ऐतिहासिक जानकारियाँ मिलेंगी, प्लस हमारे खेती बाड़ी, खेत खलिहान, गाय भैंस, बाग बगीचा, उसका वीडियो भी आपको उस पर मिलेगा, ठीक ना। हाँ, तो अब होमवर्क नोट करना। होमवर्क में है सबसे पहले जोड़, घटाना, गुणा एवं भाग करें। मतलब एक एक सवाल का आपको 4 बार लगाना है। उसी भिन्न को एक बार जोड़ करना, फिर एक बार उसी को घटाना करना, उसी को गुणा करना और उसी को भाग करना। पहले नोट करो जब इनके हर बराबर हों। बी वाला ठीक है, ये हर बराबर हो गया। सी वाला जब हर बराबर ना हो, ठीक। डी वाला ठीक, ई इसको भी लिख लो। जल्दी जल्दी लिखते जाओ जी, जोड़ घटाना गुणा भाग सब कुछ करना इसमें। लेकिन कुछ लोगों का बड़ा बुरा लग रहा होगा ना, समझ पाएंगे। अच्छा नोट कर लो इसको, आप जोड़े कर लेना, नहीं समझ में आएगा। हो गया ना, कर लिए, बात खत्म हुई, ठीक है, ओके। चलो अब फिर से चिन्ह बदलो जल्दी से। नोट कर लिए ना, नहीं करे हो तो कर लो फिर से, सभी में प्लस लगाना बीच में। ये देखो आपके कितने सवाल हो गए, 6 सवाल हो गए ना, 1 2 3 4 है तो हुआ जी, 4 हो गया ना, नोट कर लो। अब इन्हीं सवालों में आप क्या करोगे, अब इन्हीं सवालों में आप घटाने का चिन्ह लगा दो, सभी में घटाने का चिन्ह लगा दो, जल्दी करो। हो गया ना, हो गया। तो आप लोग जोड़ घटाना देख चुके हैं, है ना। जल्दी करिए ये होमवर्क के लिए आपके। अब गुणा का चिन्ह लगाएंगे इसी में, जल्दी करो फटाफट। आप लोग इसको हर जगह लिखना अलग अलग। यहाँ पर हम चिन्ह बदल दे रहे हैं तो आप भी मत बदलना चिन्ह, नहीं तो आपकी कॉपी बहुत गंदी लगेगी, उसी में लीपा पोती सब कुछ मत कर देना। हो गया, ये गुणा का चिन्ह लग गया ना, नोट कर लो जल्दी से। इन्हीं सवालों को आपको अलग अलग लिख के करना है हर बार। चलिए ठीक है, अच्छी बात है, करके लाना, अवश्य करके लाना। अभी और तरह का सवाल देंगे, टेंशन मत लेना, थोड़ा सा अलग तरह भी देंगे। भाग भी कर लो इसी में, नहीं मज़ा नहीं आएगा, भाग इसमें नहीं देंगे। चलो भाग के लिए अलग से दे देते हैं, बहुत हो गया वही पुराने घिसे पेटा, मज़ा नहीं आ रहा है। हाँ, pvrstudy.com अवश्य विजिट करना एक बार, PDF file, current affair और अन्य महत्वपूर्ण मटेरियल के लिए। 31/62 और गुणा इसमें भाग वाला है ना जी, कर लो डिवाइड बाई 31/62। ए नंबर सवाल है ये। बी नंबर है 48/2 डिवाइड बाई 12/8। सी नंबर सवाल है 240 बटा 128 डिवाइड बाई 120 बटा का हो जाएगा 64। हल करना फिर बताना, कोई टेंशन नहीं है, सभी होमवर्क हैं, घर से करना, एक तरफ से करना, जी जान लगा के करना, सब आएगा। कोई सवाल है, कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। ये सभी होमवर्क हैं, आप इनको नोट कर लो। जितना ज़्यादा होमवर्क करोगे, जितना ज़्यादा खुद को घिसो पीटोगे, उतना ज़्यादा मज़ा आएगा। और जो जी चुराएगा वो ज़िंदगी में चुराता ही रहेगा, तो इसलिए जी मत चुराना, ये भी कर लेना। कर लोगे ना? तो जब कर लोगे तो एक आध दो और लिख लो, फिर लगे हाथ इसी में, है ना। 5 सवाल हो गया, जल्दी करो, होमवर्क है आप सभी के लिए। होमवर्क अवश्य किया करिए, क्योंकि आप लोगों के सवाल आते हैं, आप लोगों के ही कंप्लेन आती है कि सर होमवर्क दिया करें। और हाँ, एक बार मैंने बता दिया ना, फिर से बता दूं, PVR study blog को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तुरंत कर लेना, बाद में होमवर्क नोट करना, जल्दी कर लो तुरंत। देखिए, जो बातें हम आपको बताते हैं, अगर उनको आप फॉलन, मतलब क्या बोलते हैं इंग्लिश में, फॉलो करते हैं, यानी कि पालन करते हैं, तो खुशी होती है, एक प्रकार से मोटिवेशन मिलता है कि हाँ भाई जो हम कर रहे हैं वो आप लोग समझ रहे हैं। कुछ लोग सोचते हैं यार बोलने दो क्या जाता है, काहे करें हम, जो कहेंगे उसको कतई ना करेंगे, जो ना कहेंगे उसी को करेंगे। तो फिर ऐसी स्थिति में जो है ना, मज़ा नहीं आता वो जो आना चाहिए। ठीक, चलें। हाँ, तो आप लोगों को ये बात बता दें यहाँ पर, जो लोग क्लास को हर दिन देखना चाहते हैं, पूरा कंप्लीट पढ़ना चाहते हैं, जिनको YouTube पर वीडियो खोजने में दिक्कत होती है, YouTube पर सारे पार्ट्स नहीं मिल पाते हैं, वो लोग इस WhatsApp number को नोट कर लें। इस पर उनको 549 का पेमेंट करना होगा और आसानी से वो घर बैठे देख सकते हैं। ये पेमेंट आप फ़ोनपे के माध्यम से कर सकते हैं और गूगल पे के माध्यम से भी कर सकते हैं। गूगल पे या फ़ोनपे का नंबर यही है जो दिख रहा है, और यही नंबर WhatsApp का भी है। तो आप लोग इस पर क्या करेंगे, 549 का पे करके जो भी करना चाहता है गूगल पे या फ़ोनपे से इसी नंबर पर, और फिर उसका रसीद इसी WhatsApp पे भेज देगा, फिर आपको आधे घंटे के अंदर क्लास उपलब्ध हो जाएगी। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही। जो लोग नहीं करना चाहते पेमेंट मत करो, एक भी रुपया ना करो। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन को ऑन करके रखो और यहीं पर देखते रहो। लेकिन यूट्यूब पर कुछ क्लास गायब हो जाती हैं, वो नहीं मिलती हैं, इसलिए अगर पूरा पढ़ना है तो ज्वाइन करें, अन्यथा देखते रहें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। अगली क्लास देखना ना भूलना। 7 बजे से कुछ करंट वगैरह जीके वगैरह होगा, 8 बजे से कक्षा 10 NCERT math होगी, ये तो कंफर्म है होगी 8 बजे से, 7 बजे हो सकता ना हो, 8 बजे से, लेकिन ज़रूर देखना। शुक्रिया।